हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे आम के बारे में। आम को कहते हैं फलों का राजा। आम जब कच्चा होता है तो इसका यूज़ करते हैं चटनी में, ड्रिंक में और कई प्रकार की रेसिपी में, और जब पक जाता है तो भी अलग-अलग रेसिपी में इसका यूज़ करते हैं। आज मेरे किचन में बनने वाली है होममेड mango ice cream. इसे बनाना बहुत ही आसान है। मैं आपको आपके किचन में पाए जाने वाले सामान से ही mango ice cream बनाना बताऊंगी। इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब है। इसका लुक देखिए, क्रीमी और सॉफ्ट है। इसको आप घर में एक बार बनाइए तो बच्चे इसको बार-बार बनाने को कहेंगे आपसे। चलिए शुरू करते हैं homemade simple mango ice cream बनाना। यहाँ पर मैंने mango ice cream बनाने के लिए मैंगो के पल्प को निकाल लिया है और उसको एक ग्राइंडर जार में डाल के हल्का सा ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर मैंने सारे मैंगो के पल्प को जार में डाल लिया है। चलते हैं इसको ग्राइंड करने के प्रोसेस में। मिक्सचर को हमें एक से दो बार चलाना है, हल्का सा ग्राइंड करना है बस, ज़्यादा हमें ग्राइंड नहीं करना है। आम को इतना ही हमें ग्राइंड करना है। यहाँ पर मैं ले रही हूँ एक मिक्सर बाउल। अब इसमें हम डालेंगे अमूल की Fresh Cream. अगर आपके पास अमूल की Fresh Cream अभी अवेलेबल नहीं है तो आप दूध की malai का भी यूज़ कर सकते हैं। टेस्ट उसका उतना ही आएगा, टेस्ट में कोई कमी नहीं आएगी आपके आइसक्रीम में। तीन से चार चम्मच मैंने शुगर ऐड कर दिया है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गर्मियों में बच्चों को आइसक्रीम खाना बहुत ही पसंद होता है। यहाँ तक कि जब बाहर आइसक्रीम वाला घर के आता है तो बच्चों को आवाज़ सुनाई देती है तो मम्मी पापा को जिद करते हैं आइसक्रीम लेने के लिए, और मम्मी पापा कभी उसको उनको दिलाते हैं, कभी नहीं दिलाते हैं। लेकिन यदि आप घर में ही आइसक्रीम बनाएंगे तो आप उसको अपने हाथों से जो इंग्रेडिएंट यूज़ होंगे वो आपके घर के होंगे, तो हेल्दी और बच्चों के लिए अच्छा भी होगा, तो आप उनको खाने से आइसक्रीम मना नहीं करेंगे। और यहाँ पर मैंने हल्का सा दूध डाल दिया है और सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इस मिक्सचर को हम मैंगो के पल्प में ऐड करेंगे ग्राइंडर जार में और इसको ग्राइंड कर लेंगे। इसमें आप टू टीस्पून milk powder भी डाल सकते हैं, क्योंकि जो हमारा मॉइस्चर है, जो हमारा पानी है, वो milk powder एब्जॉर्ब कर लेगा, तो हमारा जो आइस क्रिस्टल बनता है आइसक्रीम में वो नहीं बनेगा। आम के पल्प के साथ मैंने सारे इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लिया है। जार के ढक्कन को ओपन करती हूँ। अब देख सकते हैं कि हमारा आइसक्रीम का मिक्सचर कितना क्रीमी और सॉफ्ट बना है। इसमें मॉइस्चर बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि इसमें मैंने milk powder ऐड किया है टू से थ्री टीस्पून, जो कि मॉइस्चर को अब्जॉर्ब कर लेगा पानी को।
इस पॉइंट पर मैंने लिया है आइसक्रीम मोल्ड। हमें mango ice cream के मिक्सचर को इसी में डालना होगा। अगर आपके पास आइसक्रीम मोल्ड नहीं है तो इस तरीके के लंच बॉक्स में भी आइसक्रीम जमा सकते हैं। फ्रीजर में एक एक करके ओपन करते हैं आइसक्रीम मोल्ड को। और हमारा soft and creamy mango ice cream के मिक्सचर को आइसक्रीम मोल्ड में डालेंगे। मोल्ड में हमें मिक्सचर को अच्छे से डालना है। इसके लिए हल्का सा इसको टैप कर दें इस तरीके से और मिक्सचर को अच्छे से डाल दें। यहाँ देखिए मैंने सारे मिक्सचर को अच्छे से डाल दिया है। अब इसमें हम फॉइल पेपर लगा देंगे। फॉइल पेपर लगाने के बाद इसको हमें एक घंटे तक फ्रीजर में रखना होगा। उसके बाद हम इसमें स्टिक लगाएंगे। यहाँ एक घंटे हो गए हैं, मैंने फ्रीजर से मोल्ड को निकाल लिया है और नाइफ से अच्छा हल्के से छेद करके इसमें हम स्टिक को लगा देंगे इस तरीके से। फॉइल पेपर लगाने से आपके आइस क्रिस्टल आइसक्रीम पर नहीं आएंगे। सारी स्टिक लग गई हैं। अब चलते हैं इसको पाँच से छः घंटे तक फ्रीजर में हमें रखना है। पाँच से छः घंटे के बाद हमारी super tasty creamy soft ice cream ready होगी। यहाँ पर पाँच से छः घंटे हो गए हैं। अब निकालते हैं आइसक्रीम को। ये देखिए हमारी Creamy Soft आइसक्रीम बनके रेडी है। इसे देख करके घर के सभी लोगों के मुंह में पानी आ रहा है। तो चलिए जल्दी से सभी आइसक्रीम को सर्व करते हैं। एक एक करके मोल्ड में से मैं सभी आइसक्रीम को निकाल ले रही हूँ बाउल में। आप चाहे तो पिस्ता डालकर इसे गार्निशिंग कर सकते हैं, वरना इसी तरीके से सर्व कर सकते हैं। इसी तरह लंच बॉक्स की आइसक्रीम ही बहुत ही बढ़िया जमी है। तो देर किस बात की, इतनी गर्मी में चलिए जाइए अपने किचन में और बनाइए mango ice cream और अपने बच्चों को घर में सबको खिलाइए। यदि आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करें। Thank you for watching.